हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो है apki shaadi kab Hogi, किससे होगी और जो आपके Life partner होंगे वो कैसे होंगे, उनकी पर्सनालिटी कैसी होगी, वो देखने में कैसे होंगे, उनकी जॉब क्या होगी, उनकी नौकरी क्या होगी, ये सब आज हम देखेंगे। क्योंकि काफ़ी टाइम से इस टॉपिक पे कमेंट आ रहे थे कि मैम इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, तो मैंने सोचा चलिए आज का जो टॉपिक है हमारा यही है कि apki shaadi kab Hogi, किससे होगी। ठीक है, आपने अपना टॉपिक देख लिया होगा। तो जिन आपके सामने यहाँ पे कुछ स्टार मैंने रख दिए हैं और एक येलो स्टार अगर आपको पसंद है तो आप देख सकते हैं। आपके सामने यहाँ पे 3 स्टार है। ये नंबर 1 2 3, आपको जो अच्छा लग रहा है आप चुन सकते हैं। फिर हम देखेंगे कि आपके कार्ड के हिसाब से apki shaadi kab Hogi, किससे होगी और जो आपके Life partner होंगे वो कैसे होंगे। ये है नंबर 1 2 3। स्टार्ट करेंगे नंबर 1 के स्टार से, जिन लोगों ने भी येलो कलर का स्टार चुना है। ठीक है, तो ये है येलो स्टार। तो चलिए पहले देखते हैं apki shaadi kab Hogi. तो ये है कब के लिए। हम्म, आप भी बहुत परेशान हैं, सोच रहे हैं काफ़ी टाइम से, ऐसा दिख रहा है किससे होगी। हम्म, और फिर देखेंगे जो आपके Life partner होंगे वो कैसे होंगे, उनकी पर्सनालिटी कैसी होगी। हम्म, कब होगी, इसमें थोड़ा सा टाइम मुझे दिख रहा है। किससे होगी, यहाँ ये बातें क्लियर लग रही हैं मुझे। आप, मुझे लग रहा है ऐसा कि आपकी जो शादी होगी वो अरेंज मैरिज होगी। कोई ऐसा पर्सन आपकी लाइफ में आएगा जिसे आपकी फैमिली ने चुना होगा आपके लिए। तो ये मुझे दिख रहा है कि फैमिली के हिसाब से ही आपकी शादी होगी। तो अरेंज मैरिज मुझे दिख रही है यहाँ पे। और आप चाह रहे हैं, ये भी दिख रहा है कि आप सोच रहे हैं, आप चाह रहे हैं, आप चाहते हैं कि अब आपकी शादी हो जाए कोई आपके लाइफ में, आपको Life partner के रूप में। और एक चीज़ और मुझे यहाँ दिख रही है कि आप किसी को लाइक करते हैं लेकिन आपको भी पता है कि उससे आपकी शादी नहीं हो सकती है। ये एक तरफा मोहब्बत भी यहाँ दिख रही है, एक तरफा मोहब्बत भी है यहाँ पे। और ऐसा सिचुएशन भी हो सकता है कि आप किसी को लाइक करते हैं लेकिन आपको अच्छे से पता है कि आपकी फैमिली वाले कभी भी उससे शादी आपकी नहीं करवाएंगे। हम्म, और जो आपका Life partner होगा ऐसा पर्सन होगा, इनकी नौकरी जो होगी वो सरकारी नौकरी होगी। और सरकारी नौकरी में बहुत ज़्यादा हाई पोस्ट नहीं, जो बीच की पोस्ट होती हैं उस पर हो सकते हैं। किसी बैंक में अच्छी नौ पोस्ट होगी उनकी, टीचर हो सकते हैं, जो सहायक कर्मचारी होते हैं ऐसी पोस्ट होगी इनकी। और सरकारी नौकरी होगी, ये लग रहा है मुझे यहाँ पे सरकारी नौकरी होगी। और बहुत ऐसा पर्सन होगा ये कि इसने कर्म पे विश्वास करता है, दूसरों की सहायता कर करेंगे, ऐसे पर्सन होंगे। बहुत ही सॉफ्ट नेचर वाले होंगे, बहुत ही उनका ऐसा नेचर होगा जैसे कि किसी को हर्ट नहीं करना चाहेंगे। तो जो, जो इस पर्सन का नेचर है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। नौकरी मैंने आपको बता दिया कि सरकारी नौकरी होगी, लेकिन मध्य टाइप की, तो सहायक होंगे कर्मचारी। तो बहुत ज़्यादा हाई पोस्ट नहीं होगी, बहुत ज़्यादा लो पोस्ट नहीं होगी, लेकिन सहायक होंगे, ऐसा लग रहा है आपकी कार्ड्स के हिसाब से। शादी में थोड़ा सा टाइम लग रहा है मुझे, ये इस साल मुझे नहीं लग रहा है, आने वाले नए साल जो भी होगा उस ईयर हो सकती है आपकी शादी। और बातें तो क्लियर हो गई, जो भी आज का टॉपिक था किससे होगी। अगर आप किसी को लाइक करते हैं, किसी को लव करते हैं तो उससे नहीं होगी। आपने ये बातें अपनी फैमिली में बताई नहीं है और बताने की हिम्मत नहीं रखते हैं, और आपको ये भी पता है कि उसके तरफ से, उसकी फैमिली की तरफ से ना होगा। तो ये यहाँ पे एक ये भी हो सकता है कि आप दोनों की कास्ट में काफ़ी ज़्यादा अंतर होगा, आपके धर्म में अंतर हो सकता है। I hope कि आपको ये रीडिंग अच्छी लगी होगी। बातें यहाँ पे क्लियर हो गई कि जो आपकी शादी हो रही है वो अरेंज मैरिज हो रही है, और आपकी जो Life partner उनकी पर्सनालिटी काफ़ी अच्छी है, वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे नेचर वाले, बहुत ज़्यादा उनका ऐसा कठोर नेचर नहीं होगा, बहुत सॉफ्ट माइंड वाले पर्सन है, सॉफ्ट दिल है उनका, और आपको खुश भी रखेंगे, आपकी अच्छी बुरी हर चीज़ों में आपका साथ तो देंगे, लेकिन ऐसा पर्सन दोस्त दोस्त की तरह होगा। ये बातें समझ सकते हैं आप कि वो पर्सन जो भी होगा आपके दोस्त की। और एक चीज़ और मुझे दिख रही है कि आप दोनों का नेचर बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो जैसे आप हैं, आपकी जो Life partner होंगे उनमें सेम चीज़ें होंगी, उनकी पसंद नापसंद आपकी जैसे ही होगी। तो इस वजह से आप दोनों बहुत अच्छे दोस्त होंगे। तो सबसे पहले तो आप बहुत अच्छे दोस्त होंगे उनके। और शादी में थोड़ा सा वक्त है, आप चाहते हैं कि आपकी शादी हो जाए, लेकिन बहुत सारा वक्त नहीं है। कुछ लोग के साथ भी हो सकता है कि जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं उसके चार महीने बाद आपको ऐसी न्यूज़ मिले कि आपकी शादी फिक्स हो गई है, या तीन महीने बाद, या फिर ऐसे, हम्म, ऐसा हो सकता है। बहुत ज़्यादा वक्त भी नहीं है।
और कुछ लोग के साथ इस ये साल का जो एंड होते होते हो सकता है। मैं कह स, स, समय का मतलब मेरा ये नहीं है कि कई साल लग जाएंगे, समय का मतलब ये है कि अगर आप सोच रहे हैं अभी अगले महीने या उसके आगे थोड़ा वक्त लगेगा, यानी चार पाँच महीने बाद ही ऐसा कुछ हो सकता है आपकी लाइफ में। ठीक है, I hope कि आपको ये रीडिंग अच्छी लगी होंगी और बातें क्लियर हो गई होंगी कि पहला तो मैंने आपको क्लियर कर दिया ना कि आपकी शादी अरेंज मैरिज मुझे दिख रही है। दूसरा मुझे ये दिख रहा है जो आपके पार्टनर होंगे एकदम सेम नेचर वाले होंगे, जैसा नेचर आपका है, जो चीज़ें आपको पसंद है उनको भी पसंद होंगी। नौकरी कैसी होगी, सरकारी नौकरी मुझे दिख रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी पोस्ट नहीं होगी, बीच की पोस्ट होंगी। फिर धीरे धीरे जैसे वो आगे बढ़ेंगी उनकी जो साथ उनका पोस्ट भी ऊपर चला जाएगा। और उनका नेचर कैसा होगा, आपके जैसे ही होगा, आपकी फैमिली ही उसे पसंद करेगी। आपकी पसंद नापसंद ये है कि हाँ आप भी ओके करेंगे अपनी तरफ से। स्टार्टिंग में आपको पसंद थोड़ा सा लगेगा क्योंकि आप किसी को लाइक करते हैं, लेकिन घर वालों को बताने की हिम्मत नहीं है आपकी। तो ये सारी चीज़ें भी हैं आपकी लाइफ में। तो धीरे धीरे उस पर्सन को आप जब आप जानेंगे कि सेम आपका उनका कितना ज़्यादा सेम सेम है हर चीज़, आप दोनों की पसंद नापसंद सब सेम है, तो आपके बीच एक अच्छी दोस्ती बनेगी। फिर आगे चल के आपको लगेगा आगे चल के कि हाँ ये आपके लिए ही पर्सन एकदम राइट है और अच्छा हुआ कि आप हुई। तो ये सारी चीज़ें मुझे पता चल रही हैं आपके कार्ड्स के ज़रिए। और जब आपकी शादी हो जाएगी उसके बाद का जो समय रहेगा वो काफ़ी अच्छा होगा आपकी लाइफ में। तो ये मुझे दिखा रहा है कि उसके बाद का समय काफ़ी अच्छा है आपकी लाइफ में। अभी उतना अच्छा कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन जब आपकी शादी के बाद आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा खुशियाँ होंगी। I hope कि आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो और बातें समझ में आ गई हो। अगर कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अभी देखते हैं। तो जिन लोगों ने भी ये वाला स्टार चूज़ किया था, नंबर दो का चुना था आपने, तो चलिए देख लेते हैं आपके आने वाले समय में आपकी शादी कब होगी और किससे होगी और आपका जो Life partner होगा वो कैसा होगा, उनका नौकरी क्या होगा, कुछ देखेंगे का। तो जिन लोगों ने भी सेकंड नंबर वाला स्टार चूज़ किया था, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आपकी शादी कब होगी। शादी कब होगी? ज़्यादा टाइम तो नहीं लग रहा है मुझे, बहुत कम वक्त रह गया आपकी शादी के लिए। और देखते हैं किससे होगी। तो आपकी शादी में जिससे हो रही है, यहाँ पे आपको कार्ड दिख रहे होंगे। देखिए वक्त तो बहुत कम रह गया है आपकी शादी, हो सकता है बातें भी चल रही हों या फिर आपने भी किसी को देखा हो अपने लिए, ये भी हो सकता है कोई आपकी लाइफ में है पहले से ही। ये चीज़ें तो मुझे दिख रही हैं, किससे होगी मैं, और देखते हैं उनका जो नेचर होगा कैसा होगा।
ठीक है, का नेचर कैसा होगा, उनकी जॉब वगैरह ये सब भी देखेंगे हम साथ में। ठीक है, तो यहाँ जो जॉब दिख रही है वो पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये इनका कोई बिजनेस है, हुँ? कोई बिजनेस है और इस पर्सन को आप जानते हैं और जिस पर्सन को आप जानते हैं शादी भी आपकी उसी पर्सन से हो रही है इन फ्यूचर। और ये जो ऐसा हो गया ना कि आपने भी डिसाइड कर लिया, उन्होंने भी डिसाइड कर लिया, आप दोनों का जो रिश्ता है वो काफ़ी ज़्यादा ये है कि आप दोनों ही एक दूसरे को बहुत ज़्यादा ट्रू लव है आपका और आप चाहते हैं एक दूसरे से शादी करना। फैमिली इशू यहाँ पे थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन आप दोनों के फैसले काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं उभरते हुए इस रिश्ते में कि आपके जो फैसले हैं ना, आप उस फैसले पे ही चलेंगे, ये मुझे दिख रहा है। आपकी लाइफ में जो पर्सन है जिसके बारे में आप सोच रहे होंगे हो सकता है इस समय, या फिर अभी आपके लाइफ में पर्सन आया ही नहीं है, ये भी हो सकता है। तो कुछ लोग के साथ ऐसा भी हो सकता है कि जिनके लाइफ में कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उनके लाइफ में अरेंज मैरिज है। तो जो भी ये रीडिंग देख रहा है, आपकी लाइफ में अभी कोई पर्सन नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी आपकी लाइफ में कोई पर्सन आएगा और जो पर्सन आपकी लाइफ में आएगा उसी से आपकी शादी होगी। यहाँ मुझे लव मैरिज के चांसेस ज़्यादा दिख रहे हैं, क्योंकि जो आपका नेचर है और जो आपका पार्टनर होगा इन फ्यूचर अभी नहीं है, अगर नहीं मिला है अभी आपको, तो वो जब आएंगे, जो भी मेल फीमेल जो भी देख रहा है ये रीडिंग, आप दोनों का जो एक नेचर ऐसा है कि आपने अगर कुछ डिसाइड कर लिया तो फिर आपको करना है, तो वो आप करेंगे। यहाँ पे शादी में भी सेम चीज़ आपकी ये दिख रही है मुझे कि आप वो चीज़ करेंगे। अभी देख लेते हैं कि आप उन्हें पहचानेंगे कैसे कि ये वही पर्सन है जिसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ। मान लीजिए आपकी लाइफ में अभी कोई नहीं है, फिर आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा है वो पर्सन जो आपकी लाइफ में आया, क्या वही पर्सन है कि जो इससे आपकी शादी होगी, आपको लव होगा, आपका ट्रू लव होगा, आपका सोलमेट होगा। आप एक चीज़ से पहचान सकते हैं कि अगर आप जब उनके बैकग्राउंड में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि उनका जो फैमिली बैकग्राउंड होगा किसी न किसी बिजनेस से जुड़ा हुआ होगा, कोई बिजनेस कर रहे होंगे वो लोग, और उनका जो बिजनेस होगा काफ़ी अच्छा चल रहा होगा। जैसा भी बिजनेस होगा, छोटी चीज़ का बिजनेस होगा, लेकिन वो भी अपनी एक अच्छी पहुंच, अपनी एक अच्छी स्थिति में होगा, तो उनका जो बिजनेस होगा काफ़ी अच्छा चल रहा होगा। उनकी जो फैमिली होगी वो भी काफ़ी बड़ी होगी, उनकी फैमिली में लोग ज़्यादा होंगे, उनकी एक पूरी बड़ी फैमिली होगी, भाई बहन, चाचा चाची, नाना दादा दादी सब होंगे, तो बड़ी फैमिली होगी उनकी, बिजनेस होगा उनका। तो अगर ये सारी चीज़ें मैच कर जाती हैं उस पर्सन से, फिर वो पर्सन आपकी लाइफ में आता है, आपको पता चलता है, तो आप समझ जाइएगा ये वही पर्सन जिसके बारे में हम यहाँ कह रहे हैं। और बाकी लोगों के लिए जिनके लाइफ में पहले से ही कोई पर्सन है जिसके बारे में भी आप सोच रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है कि वही पर्सन होगा आपकी लाइफ में, आपका Life partner के रूप में।
चांसेस यहाँ दिख रहे हैं, क्योंकि आप दोनों की जो एक कहते हैं ना, एक है आप लोगों की पर्सनालिटी में ही ऐसा चीज़ है कि अगर आपने कुछ अपने लिए डिसाइड कर लिया तो वो तो आप करेंगे ही करेंगे। साथ में आप ऐसे पर्सन भी हैं, अगर आपने किसी और के लिए भी कुछ डिसाइड करवा दिया है ना कि उसको ये चीज़ करनी है तो आप उसको भी वो चीज़ करवा देते हैं। तो जब आप अपने लिए सोचेंगे तो फिर आप तो वही करेंगे जो आपने सोचा है। तो ये सारी चीज़ें। और उस पर्सन का नेचर कैसा होगा, सेम नेचर है, आप भी बहुत ज़्यादा खुले विचार वाले हैं और वो पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा खुले विचार वाला होगा। जो भी है आपका बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, मेल फीमेल, कोई भी जो भी ये रीडिंग देख रहा है, ऐसा नहीं है कि किसी मैंने मेल के लिए बना दी, फीमेल के लिए बना दिया। तो ये जो आप लोग की जो नेचर है, आपकी जो पर्सनालिटी है कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा खुले विचार के हैं, आपको ये पुरानी बातें और पुरानी जो चीज़ें जो चली आ रही हैं, परंपरा, इन सब चीज़ों से ज़्यादा लेना देना नहीं है। आपको अपने आप से, अपने डिसीजन पे, अपना फैसला क्या है, आपकी खुशी क्या है, आप क्या चाहते हैं, ये सारी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा आपको फैसले करना अच्छा लगता है, ना कि किसी का सुन के। तो आप अपनी मनमानी करेंगे। वो पर्सन भी बिजनेस उसको पसंद होगा, नौकरी पसंद नहीं होगी। और आपको यहाँ मुझे लग रहा है कि दोनों में से किसी एक पर्सन को सरकारी नौकरी की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा झुकाव है। और मुझे लग रहा है कि आप, अगर आप, ये भी हो सकता है कि ये नेचर आपके पार्टनर का निकले, आप या उनके में, दोनों में ही कोई ना कोई एक जो भी पर्सन होगा वो सरकारी नौकरी करेगा। और ये जो सरकारी नौकरी होगी काफ़ी ज़्यादा हाई क्लास में होगी, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी पोस्ट होगी उसकी, बहुत ज़्यादा सीनियर पोस्ट होगी। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं या फिर जो भी आपका पार्टनर है वो तैयारी कर रहा है तो बहुत जल्दी उसमें उनको सफलता भी मिलेगी। और शादी का जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा। अगर किसी के लाइफ में, अगर आप ये रीडिंग देख रहे हो, आपकी लाइफ में पहले से ही कोई पर्सन है और आप पहचान चुके हैं ये वही पर्सन है, तो अब ज़्यादा वक्त मुझे नहीं लग रहा है कि आपकी शादी में है, बहुत जल्दी आप शादी कर लेंगे। लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन देख रहा है और जिनकी लाइफ में कोई पर्सन है भी नहीं, तो उसमें थोड़ा सा वक्त लग सकता है, ठीक है। I hope कि अब तक सारे आंसर क्लियर हो चुके होंगे आपको। आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चीज़ें यहाँ क्लियर हो चुकी हैं। आपका नेचर उनका नेचर लगभग सेम है, काफ़ी ज़्यादा खुले विचारों वाले आप लोग हैं। और उनका जो बिजनेस है वो कोई ना कोई बिजनेस ही कर रहे हैं, कोई नौकरी पसंद नहीं है उनको, या फिर आपको भी नौकरी नहीं पसंद है या फिर उनको, लेकिन आप दोनों ही में से किसी एक को नौकरी बहुत ज़्यादा पसंद है। हम्म, ये भी है, आप दोनों में से किसी एक को बिल्कुल नहीं पसंद है और एक को बहुत ज़्यादा पसंद है, और जिसको बहुत ज़्यादा पसंद है बहुत हाई क्लास में जाएगा भी, बहुत अच्छी पोस्ट होगी उसकी नौकरी, सरकारी नौकरी में, और जो बिजनेस करेगा उसमें सफलता उसको मिलेगी। आप दोनों में एक चीज़ और मुझे दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा लक है आप लोग का।
आप लोग का लक काफ़ी ज़्यादा साथ देता है और इसलिए आपकी जो लाइफ स्टाइल होगी काफ़ी अच्छी होगी। आगे चल के इन फ्यूचर आपके जीवन में पैसे की कभी कोई कमी नहीं होगी और सफलता की कोई कमी नहीं होगी। अभी आप लोग धीरे धीरे लाइफ में एक स्टेप स्टेप आगे चल रहे हैं। जैसे जैसे आप लाइफ में आगे बढ़ते जाएंगे आपका फ्यूचर काफ़ी अच्छा है। काफ़ी ज़्यादा आपको जैसे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में खुशियाँ आएंगी जब आप उनसे मिलेंगे और आपका जो जीवन में आप आगे बढ़ेंगे तो तब वो समय काफ़ी अच्छा होगा आपकी लाइफ में। काफ़ी ज़्यादा हैप्पीनेस होगी, आपको कभी किसी चीज़ की कमी नहीं फील हो रही होगी, आप अपने आप को बहुत लकी फील कर रहे होंगे और आपको हर पल यही लग रहा है कि, कि मैं सपने तो नहीं देख रहा हूँ या सपने तो नहीं देख रही हूँ। तो जो भी ये रीडिंग देख रहा है ये उसके लिए ठीक है। और एक बात अक्सर ध्यान रखा करिए, ये बहुत ज़रूरी बात है कि ये एक जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के साथ ये मैच हो। अगर मेरी बातें आपकी लाइफ से मैच करती हैं, जैसे मैंने जो भी चीज़ें इसमें बताई हैं कि आपके लाइफ में कोई पर्सन है, अगर उसका फैमिली बैकग्राउंड ऐसा है या फिर उसका नेचर ऐसा है, आप दोनों की फीलिंग सेम है, आपका ट्रू लव है, आप दोनों काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे को लाइक करते हैं, तो जब ये सारी चीज़ें मैच करती हैं तो आप समझ जाए कि ये कि ये रीडिंग आपसे मैच हो रही है, तो ये आपके लिए है। तो जो यहाँ पे एडवाइस मैं आपको करती हूँ उसको आप आगे कहते हैं ना फॉलो कर सकते हैं, लेकिन जब बातें मैच नहीं कर रही हैं तो इसका मतलब ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। तो मैं जो आपको बता रही हूँ उसको मत करिए, क्योंकि जब रीडिंग आपके लिए नहीं है इसका मतलब आपकी लाइफ की सिचुएशन कुछ और है, ठीक है। तो ये एक जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं है हर किसी के साथ मैच हो, कभी मैच करेगी कभी नहीं मैच करेगी। जब मैच करेगी तो समझ जाइएगा कि ये ईश्वर का आदेश है कि आप को भी कुछ पता चले आपकी लाइफ के बारे में। तो ये इस तरह होता है, ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपकी जो रीडिंग है वो मैच करे। I hope कि आपको आंसर क्लियर हो गए होंगे। कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। आइए देखते हैं जिन लोगों ने भी ये वाइट कलर का स्टार को चुना था, आपकी शादी कब होगी, किससे होगी और आपका जो Life partner होगा उसका नेचर कैसा होगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि आपकी शादी होगी कब, कितना टाइम रह गया आपकी शादी में। वाह, शादी में तो टाइम मुझे लग रहा है कि ज़्यादा, ये भी हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं उसके बारे में, किससे होगी। हम्म, तो यहाँ पे आपके पार्टनर जो हैं वो कंफ्यूज हैं और जो उनका नेचर है वो उस हिसाब से लग रहा है कि आप दोनों के बीच का जो लव है वो ट्रू लव है। हम्म, अभी देखते हैं कार्ड्स कुछ ज़्यादा ही निकल रहे हैं, उसे थोड़ा सा रोकने की कोशिश करते हैं और कुछ ऐसे कार्ड निकालते हैं जिसमें हमें आंसर मिल सके, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं कि आपके लाइफ में क्या कुछ चल रहा है।
सबसे पहले मुझे लग रहा है कि आपकी लाइफ में कोई पर्सन है जिसे आप बहुत लाइक करते हैं और आप उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं किसी की भी पर। साथ ही साथ जो आपके पार्टनर हैं उनका भी सेम फीलिंग है, वो भी नहीं चाहते हैं आपको छोड़ना, जिसे भी आपको लाइक करते हैं। आप दोनों ही चाहते हैं एक दूसरे के जीवन में Life partner के रूप में रहें। आपकी शादी में ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं है क्योंकि आपकी फैमिली चाहती है कि आपकी शादी हो जाए। तो ये हो सकता है कि आप फैमिली के वजह से जल्दी शादी के बारे में सोच रहे हों, जल्द से जल्द आपकी शादी हो जाए। लेकिन यहाँ पे जो बातें हैं ये है लव मैरिज के लिए लेके कि आप किसी को बहुत लाइक करते हैं, अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आप कैसे अपनी फैमिली से कहें या फिर कैसे बातें आगे बढ़ें और कैसे वो आपको Life partner, ये सारी चीज़ें हैं। आप लोग का रिलेशनशिप में बहुत ट्रू दिख रहा है, यहाँ पे बहुत सच्चा प्यार है किसी के प्रति, आप किसी को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, साथ में वो भी पर्सन बहुत ज़्यादा पसंद करता है। आप दोनों का ही फीलिंग इस समय का जो एक करंट दिख रही है एनर्जी सेम है कि आप दोनों ही काफ़ी परेशान हैं एक दूसरे के लिए। आपको समझ में नहीं आ रहा है कैसे उन तक पहुं-, कैसे अपने आप को समझ सकते हैं कि आप जो सोच काफ़ी ज़्यादा ऐसा मुझे दिख रही है इसमें, जो आपकी एनर्जी सेम है, आपकी फीलिंग सेम। वजह यहाँ पे ये हो सकती है कि आपकी फैमिली, आप दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अंतर है, आप दोनों की जो कास्ट है वो अलग है, आप दोनों का भी अलग हो सकता है, आप दोनों की कंट्री भी अलग हो सकती है। तो यहाँ ये भी दिख रहा है आप दोनों का लव जो है वो एकदम ट्रू लव है। लेकिन शादी का एक मुझे दिख रहा है कि बहुत जल्दी ही शादी होगी, या फिर आपसे होगी या तो फिर किसी और से होगी। लेकिन जो शादी का जो सिचुएशन बन रही है ना वो ज़्यादा ऐसे दिख रही है कि बहुत जल्दी होगी। लेकिन एक साथ में एक चीज़ और भी दिख रही है कि ये करेगा बहुत ज़्यादा खुश है। तो यहाँ जो शादी हो रही है आपकी वो खुश है, तो आप खुश हैं किसी के साथ, तो ये पर्सन वही हो सकता है जिसके बारे में आप ये रीडिंग देख रहे हैं, जो पर्सन आपके लाइफ में अभी है। आपकी कन्फ्यूज़न चल रहा है काफ़ी टाइम से, आप कंफ्यूज हैं, तो आपका कन्फ्यूज़न भी ख़त्म हो जाएगी कुछ समय बाद। आप अभी कंफ्यूज हैं अपने पार्टनर को लेके कि आप जिसको लाइक करते हैं उससे आपकी शादी हो या ना हो। आप डर रहे हैं अपनी फैमिली से कहने के लिए, या फिर उनकी फैमिली की तरफ से कुछ ऐसा है जो आपको डरा रहा है कि उनकी फैमिली तैयार नहीं होगी। आपका डर आपके नेचर में भी है कि आप डरते ज़्यादा हैं, ये आपके नेचर भी है। लेकिन साथ में साथ आप लोगों को एक अगर नेचर की बात करूँ, जो आपका Life partner होगा वो ऐसा होगा कि वो लोगों को समझाता भी बहुत है, तो ये क्वालिटी है उसके अंदर, ये एक अच्छी चीज़ें हैं उसके अंदर। चलिए अब ये पहले क्लियर करते हैं कि आपकी शादी लव मैरिज हो रही है या अरेंज। तो यहाँ मुझे लग रहा है कि जो आपकी शादी है वो अरेंज मैरिज हो रही है। अब ये अरेंज मैरिज मुझे इसलिए दिख रहा है क्योंकि आप शादी करके तो खुश हैं, लेकिन शादी करने के बाद खुश हैं, शादी से पहले आप खुश नहीं हैं। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आपने अरेंज मैरिज की तरफ अपना कदम बढ़ाया है। तो ये हो सकता है बहुत लोग के साथ, और ये एक जनरल रीडिंग है, ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के साथ हो, ठीक है। तो ये हो सकता है कि आप किसी को बहुत लाइक करते हैं लेकिन उसे शादी नहीं कर पाएंगे क्योंकि कहीं ना कहीं फैमिली प्रॉब्लम चल रही है, यहाँ फैमिली इशू है इस वजह से। और जैसा कि हमारा समाज है, हमें भी पता है कि हमारे समाज में इन सब चीज़ों को अच्छा नहीं मानते हैं, तो इन सब चीज़ों को लेके आप शायद डर जाएं और शायद अपने कदमों को पीछे खींच लें, ये हो सकता है। आप शादी के बाद खुश हैं, शादी से पहले खुश नहीं हैं। तो ये चीज़ें दिखा रही हैं कि आप कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप अरेंज मैरिज की तरफ गए हैं और आपके सामने बहुत सारी कन्फ्यूज़न आई, और ये सारी चीज़ें मुझे लग रही हैं बहुत जल्दी होंगी आपकी लाइफ में। अगर ये रीडिंग आप आज देख रहे हैं तो उसके दो ही महीने बाद, और कुछ लोगों के साथ छः महीने बाद भी हो सकता है, कुछ लोगों के साथ बारह महीने बाद भी हो सकता है, ये सारी चीज़ें दो हफ्ते बाद भी हो सकता है। तो लेकिन अब ये कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा समय मैंने आपको बता दिया है। इन सब चीज़ों के, इन दिनों के बीच में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बता दूं कि आप शादी के बाद खुश हैं, काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, आपकी अच्छी अपनी अच्छी हैप्पी फैमिली है, तो परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि भी डिसीज़न आपका है, आपने खुशी को चुना है, खुशी है के बाद दिख रही है। शादी से पहले आप काफ़ी ज़्यादा परेशान रहेंगे अपने उस पर्सन को लेके जिसे आप बहुत लाइक करते हैं, और आप शायद उन्हें छोड़ दें, ऐसा भी हो सकता है। और जो पर्सन आपकी लाइफ में आएगा उसका नेचर कैसा होगा? उसका नेचर ऐसा होगा कि कहीं उनका भी कोई पास्ट में रिलेशनशिप रहा है जिसको लेके वो भी काफ़ी हर्ट रहे हैं। तो आप दोनों की जो फीलिंग है, आप दोनों का जो नेचर है वो सेम है, वो सेम मिल रहा है। आप भी किसी न किसी को लेके हर्ट हुए हैं। हर्ट क्या हुए हैं कि मतलब ये है कि आपने उन्हें छोड़ दिया, आप उस चीज़ को लेकेंगे। साथ में इस पर्सन ने भी किसी को छोड़ा है, उसको लेके ये भी उदास। इन जो ये जो आप लोगों का जो ट्रू प्यार है किसी और के प्रति, शादी आप दोनों की हो जाएगी तो आप अपने Life partner में ही खोजेंगे, और आज जो आपका Life partner होगा वो भी आप में ही उस पर्सन को। समय बीतते बीतते एक समय ऐसा आएगा कि आप दोनों का ट्रू लव दिखेगा सबको, तो आप दोनों में काफ़ी अच्छी बनेगी, आप दोनों की जो एनर्जी वो सेम मैच करेगी। आपका भी दिल टूटा है, उनका भी दिल टूटा है, तो सेम चीज़ें हैं यहाँ पे, इसलिए आप दोनों की बहुत अच्छी बनेगी। आपकी शादी यहाँ पे मुझे अरेंज मैरिज दिख रही है। आप कुछ समय बाद थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं, आपके अंदर थोड़ी सी दुविधा होगी कि क्या करें क्या ना करें, दो चीज़ों में फंस जाएंगे, अक्सर आप फंस जाते हैं। लेकिन आपका एक सेम नेचर मुझे दिख रहा है, हर समय आपका एक सेम नेचर है कि आप हताश, उदास, हार बहुत जल्दी मान लेते हैं। ये चीज़ें दिख रही हैं, ये तीन चीज़ें दिख रही हैं। तो अगर ऐसा है, आप कोई भी चीज़ करते तो उससे पहले आपके अंदर एक चीज़ आ जाती है कि ये चीज़ कहाँ हो सकती है, ऐसा हो ही नहीं सकता, फिर इस चीज़ को क्यों करें। तो अगर ये चीज़ आपकी लाइफ में अक्सर होती रहती है तो इस पर थोड़ा सा वर्क करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जो आप सोच रहे हैं वो सच हो, और ज़रूरी नहीं है कि हमेशा वैसा ही हो जैसा होता रहा है सबके साथ। तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान रखें, हमेशा सकारात्मक सोचें। अगर आप लव मैरिज के बारे में भी सोच रहे हैं तो आप पहले कदम तो आगे बढ़ाएं। जब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे तब तक कैसे बातें क्लियर होंगी। तो ये बातें थी आपकी कार्ड्स के हिसाब से आपकी लाइफ के बारे में। ये एक जनरल रीडिंग है, अगर आपकी ज़िंदगी से मैच कर रही होंगी मेरी बातें, जो भी मैंने बातें बताई हैं इसमें, अगर आपकी ज़िंदगी से मैच करती हैं, आपके लाइफ में ऐसा कुछ हो रहा है, तभी ये रीडिंग आपसे मैच कर रही है, और तभी आप इसमें जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं उसको फॉलो करिएगा। नहीं तो अगर नहीं मैच की है तो वो फिर रीडिंग आपसे मैच नहीं की है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के साथ मैच हो, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, हर बार मैच हो ये भी ज़रूरी नहीं है। आज आपके साथ नहीं मैच हुई है, कल आपके साथ मैच होगी, आज किसी और के लिए है, कल आपके लिए होगा। तो ऐसा होता है इसमें, ये ज़रूरी नहीं है ही आपके ही साथ मैच हो। कई लोग कमेंट करते हैं कि रॉन्ग रॉन्ग, ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा मेरे साथ। तो ज़रूरी नहीं है ना कि हर किसी के साथ रोज़ रोज़ रीडिंग मैच हो, कभी आपका दिन है, कभी किसी और के लिए होगा। आई होप कि आपको मेरी बातें समझ में आई हों, कुछ ना समझ में आया हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा। अगर रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.